दोस्तो वीडियो स्टार्ट करने से वहले आपसे रिक्वेश्ट रहेगी प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें सपोर्ट करें दोस्तो आज PM मोदी ने काफी सारी स्पोर्ट हस्तियों और फिटनिस इंडरस्टी से जुड़े लोगों को अपने साथ एक चैट में सामिल किया और उन्होंने इसमें विराट कोली को भी सामिल किया और ये एक New India Fit India नाम से ट्विटर में ट्रेंड भी कर रहा था ये जो मोदी जी का कारिकरम था मोदी जी वैसे भी fitness के लिए और योगा के लिए काफी दिनों से प्रयास कर रहे हैं कि यूथ फिटनिस और योगा में काफी ध्यान दे और लोग देवी रहे हैं इंडिया में आप देख रहे हैं फिटनिस इंडरस्टी कितनी जादा बढ़ी है पिछले 4-5 सालों में इसमें बहुत सारे लोगों का युगदार है जो चलिए दोस्तों वीडियो के और बढ़ते हैं अभी जो फिटनेस रूटीन फॉलो करते हैं मैं जुरूर चाहूँगा देश भी जानना चाहेगा क्योंकि नवजवान आपको आपके हर गतिविती को देखता है यह आपको कैसे मदद करता है पहली बात तो बहुत बहुत धन्यवाद सारे यहां पे हम सब को बुलाने के लिए एक सब लोगों ने फिट इंडिया मूव्मेंट के बरे में बात करी और इसके फाइदे इसके लाब हमको रोज अपनी डेली लाइफ में किसी ना किसी तरीके से दिखते हैं सबने अपने एक्सपिरियंस बताए मिलिंजी ने भी बहुत अच्छी बाते रखी बहुत इंस्पिरेशनल उनका भी काम रहा है उनकी जर्णी रही है पिछले कुछ सालों में मैंने भी बहुत अब्जर्व किया है और मेरे खुद की एक्सपिरेशन में सर एक ट्रांजिशन एक्सपिरेशन करने को मिला मुझे कि जिस पीडी में हम खेलना शुरू हुए और जो उस समय खेल की हमारी डिमांड्स थी वो बहुत तेजी से बदली एक समय के बाद और मुझे ये एक्सपिरेशन हुआ कि जो एक हमारा सिस्टम बन चुका था हमारा एक रूटीन बन चुका था वो हमारे खेल के डिमांड्स के लिए सही नहीं था और उसे बदलना जरूरी था क्योंकि हमारा खेल बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा था और मुझे ऐसा महसूस हुआ कि हम कुछ फिटनेस के पॉइंट आफ यू से पीछे छूट जा रहे थे हमारी स्किल में कभी कोई प्रॉब्लम नहीं थी तो एक स्वामी जी ने भी बात रखी आपने भी बात करी मिलिन जी ने भी पहले बताया एक जो सेल्फ रियलाइजेशन की बात है कि आपको खुद से रियलाइज हो कि कि मुझे क्या बदलना है अपने अंदर तो मुझे वो एक समय पे खुद भी एक्सपीरियंस हुआ कि नहीं फिटनेस जो है वो प्रायर्टी होनी चाहिए और अगर मैं आपको आपको बताऊं तो पहले खेल को अच्छा करने के लिए मेने शुरू करी लेकिन अज अगर ट्रैक्टिस मिस भी हो जाए तो मुझे एतना खराब नहीं लगता लेकिन अगर फिटनेस सेशन मेरा मिस हो जाए अक्तिविटी मिस हो जाए तो मुझे जाधा है अच्छा न फिरफ़ोरा है आज तो इस क्या ये और हम चाहते हैं कि वो लेवल हम उपर लेकर जाएं जो एक बेसिक रिक्वार्मेंट है आज की डेट में हम लोग फोकस करते हैं कि जैसे T20 मैच हो गया या वंडे मैच हो गया वो एक दिन में खतम हो जाता है लेकिन अगर हम टेस्ट मैच की बात करें जो पांच दिन आपको खेलना है हर शाम को आपको वापस जाना है अगले दिन फ्रेश आना है तो उस पॉइंट ऑफ यू से ये फिटनेस जो स्टेंडर्ड था बहुत जरूरी था और मैं सबसे पहले मैं ही जाके भागता हूं और ये कंडिशन है कि अगर मैं भी भेल हो जाओंगा तो सिलेक्शन के लिए मैं भी अवेलिबल नहीं हूं तो इतिंग ये ये सिस्टम और ये कल्चर सेट करना बहुत जरूरी होता है और उससे क्या होता है सर ओवरॉल एक जो फिटनेस लेवल ए टीम का बढ़े का बढ़े का जैसे टेस्क्रिकेट में हमारा बहुत बार होता है कि आप थके ह हैं तीसरे दिन आके आपको जैसे हमारे फास बोलर जा आज की डिट में वो दुनिया में सबसे उपर हैं तो उनको अगर दूसरे तीसरे चौथे दिन आके वो एफर्ट डालना है फील्ड पे तो वो डाल सकते हैं पहले क्या होता था स्किल हमारे पास हमेशा से रही है लेक हमारी फिटनेस के वज़े से हम वो जरूरी समय में उस चीज़ को कैपिटलाइस कर पा रहे हैं और हमारे रिजल्ट उसी तरीके से आ रहे हैं तो एक सर बेंचमार्क इलीट प्रस में होना ज़रूरी है GM आपने देखा होगा उन्होंने ये mission काफी पहले से चालू किया है और उन्होंने इसके लिए काफी काम भी किया है आप में से कई लोगों ने follow भी करते हूंगे जो gym करते हूंगे तो दोस्तों आपको पता होगा पिछले 3-4 साल में काफी gym culture भरत में बढ़ा है और इतना बढ़ा है कि लोग काफी अवेर हो गए अपनी फिटनिस को लेकर और गली-गली महले महले में जिम खुली है तो आप भी बताईए इस जिम कल्चर को बढ़ाने के पीछे आप किसे बहुत बड़ा किसका बहुत बड़ा युगदान मानते हैं तकि celebrities ने काफी प्रयास किया है leaders ने काफी प्रयास किया है कि भारत में लोग fit रएए fit रहने का मतलब यह नहीं कि आप gym ही जाते हो fit आप घर में भी रहकर रह सकते हैं इसी chat में ऐसे कई celebrities Yeah किसकी की वज़ाय से, आया है धन्य वाद दोस्तों झाल झाल